नमस्कार मित्रों, आप विशाल गुप्ता के साथ सुन रहे हैं Akbar Birbal ki kahani. जब फांसी पर चढ़ती चढ़ती बची बीरबल। जैसा कि आप जानते हैं, अकबर बीरबल को उनकी बुद्धि के कारण बहुत पसंद करते थे। अकबर के सभी महामंत्री बीरबल से जलते थे। एक समय हद तब हो गई जब अकबर के साले भी बीरबल से जलने लगे और अपनी बहन के पास आकर बोली, बहन, महाराज अकबर बीरबल को हमेशा सर पर चढ़ाकर रखते हैं, वो उन्हें महत्वपूर्ण पद भी दे रखे हैं। इतना कहने के बाद महारानी ने अकबर से कहा, महाराज, मेरा भाई भी तो आपके राज्य का महत्वपूर्ण पद का अधिकारी है, आप बीरबल को भी महत्वपूर्ण पद पर ही क्यों बनाए रखते हैं? ऐसा बीरबल क्या कर सकते हैं जो मेरा भाई नहीं कर सकता? अकबर ने मुस्कुराते हुए कहा, रानी साहिबा, बीरबल को महत्वपूर्ण पद देने के पीछे उनकी बुद्धि है, लेकिन आपके भाई में उतनी बुद्धि नहीं है जितनी बीरबल में है। इस पर महारानी कहती हैं, महाराज, आप मेरे भाई को किसी भी प्रकार की
इसी तरीके की ज्ञानवर्धक और कहानी सुनने के लिए लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।
योजना या उसकी परीक्षा ले सकते हैं, वह हर परीक्षा में खरा उतरेगा।
जय हिंद, जय भारत।
अकबर ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे भाई की परीक्षा लूंगा। इस परीक्षा में बहुत अधिक खतरा है, जान भी जा सकती है। अकबर की रानी ने यह बात अपने भाई को बता दी और उसके भाई ने भी परीक्षा देने की ठान ली। अगले दिन अकबर ने बीरबल और महारानी के भाई को यानी अपने साले को इकट्ठा बुलाया और उन्हें एक खत देकर कहा, बीरबल, आप दोनों यह खत लेकर ईरान के राजा के पास जाना और वहां के राजा को देना। तुम दोनों को कल सुबह सूरज उगने के पहले ही निकलना होगा। अकबर के साले और बीरबल अगले दिन ईरान निकल गए और कुछ समय के बाद ईरान के राजा के महल में पहुंच गए। ईरान के राजा ने उनका बहुत अधिक स्वागत किया और कहा, हमारी बहुत खुशकिस्मती है कि महाराजा अकबर का सबसे प्रिय और बुद्धिमान व्यक्ति हमारे पास आया है। फरमाइए, आप क्या चाहते हैं? बीरबल और अकबर का साला कहता है, कुछ नहीं महाराज ने हमें पत्र दिया, उसे आप पढ़िए। अकबर का खत ईरान का राजा लेकर पढ़ा और पढ़ने के बाद अपने सिपाहियों को कहा, इन्हें गिरफ्तार कर लो। यह सुनकर बीरबल और उनका साला बहुत डर गया। ईरान के राजा ने उन्हें कहा, आप लोगों, आप दोनों लोगों को पूर्णिमा की सुबह फांसी दे दी जाएगी। बीरबल और अकबर के साले की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर राजा ने हमें फांसी की सजा क्यों दी।
बीरबल और राजा अकबर का साला सारी रात सो न सका। अकबर का साला पूरी रात सोते सोते रोता रहा, पूरी रात सोते रहे और बीरबल ने फांसी से बचने का उपाय निकाला। अकबर की साली ने कहा, कृपया करके रोइए मत, बस जो मैं कहता हूँ वही कीजिए। बीरबल ने फांसी से बचने का रास्ता बताया। दिन बीतते गए, पूर्णिमा के दिन आ गया जब अकबर के साली और बीरबल को फांसी देने के लिए ले जा रहे थे, तो वो दोनों जोर जोर से रोने के बजाय हंसते हुए और हंसी खुशी नाचते गाते हुए जा रहे थे। यह देखकर कि जीवन के अंतिम दिन में ये इतना हंस गा और खुशी खुशी जा रहे ईरान के राजा और उसके सैनिकों को बड़ा आश्चर्य हुआ। वो हैरान हो गए और आपस में बात करने लगे, आज तो इनका आखिरी दिन है, इन्हें फांसी पर चढ़ाना है, ये बेवकूफ नाचते और गाते हुए जा रहे हैं। दोनों को फांसी दिए जाने के लिए फंदे के आगे खड़ा किया गया। ईरान के राजा ने पूछा, बताओ तुम दोनों में से कौन सबसे पहले फांसी पर चढ़ेगा? दोनों यह कहकर झगड़ा करने लगे कि मैं पहले फांसी पर चढ़ूंगा, मैं पहले फांसी पर चढ़ूंगा। इसी तरह विवाद चलता रहा। ईरान का राजा यह देखकर हैरान हो गया और दोनों से कहने लगा, बकवास बंद करो, तुम दोनों ऊपर जाने के लिए इतने बेताब क्यों हो? इस पर बीरबल ने कहा, महाराज अकबर ने खत में जरूर लिखा था कि इन दोनों को फांसी दे दी जाए, पर यह नहीं लिखा कि क्यों। मैं आपको बताता हूं, इसके पीछे यह कारण है कि हमारे राज्य के सबसे बड़े ज्योतिषी ने यह भविष्यवाणी की है, अगर कोई ईरान की राजा के पास जाकर पूर्णिमा के दिन फांसी पर चढ़ेगा तो अगले जन्म में वहां का राजा बन जाएगा और जो दूसरे नंबर पर फांसी पर चढ़ेगा वह उसका वजीर बनेगा। यह सुनकर ईरान के राजा का सर चकराया और उसने सोचा कि अगर मैंने इन्हें फांसी पर चढ़ाया तो मेरी संतानों की जगह ये यहाँ के राजा बन जाएंगे और ऐसा मैं नहीं होने दूंगा। ईरान की राजा ने सभी मंत्रियों से कहा, इन्हें तुरंत फांसी मत दीजिए, इन्हें फांसी मत दीजिए, रोक दीजिए या यहाँ का राजा बन जाएंगे। इस तरह ईरान की राजा ने उन्हें फांसी नहीं दी और बीरबल ने ईरान के राजा को बड़ी ही आसानी से अपनी सूझबूझ बुद्धि के जरिए बेवकूफ बना दिया। दोनों अपने राज्य में अकबर के दरबार में पहुंचे। अकबर कहने लगे, बीरबल मुझे माफ कर दो, लेकिन यह साबित करने के लिए कि तुमसे बुद्धिमान व्यक्ति कोई नहीं है, मुझे यह करना पड़ा। अकबर के साले ने भी बीरबल के सामने हाथ जोड़कर कहा, राजा बीरबल, मेरी ये जिंदगी आज से आपकी देन है, आपसे बुद्धिमान व्यक्ति कोई हो ही नहीं सकता। मैं तो सिर्फ आपकी जगह लेने के लिए ऐसा कर रहा था, मुझे माफ कर देना।
आप यहाँ समझ सकते हैं कि बुद्धि के आगे हर चीज नतमस्तक हो सकती है। संकट कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जब व्यक्ति को निश्चित ही जीवन के अंतिम पलों में जीवन समाप्त होने का डर सताए, तब उसे सूझबूझ बुद्धि का पूरा उपयोग करना चाहिए। अगर जीवन बच गया तो एक अनमोल भेंट है, अगर ना बचा वो तो उसे जाना ही है। ये थी Akbar Birbal की कहानी निया, वो भी बिना एडिट बिना रुके डायरेक्ट वॉइस ओवर में। अधिक कहानियों के लिए आप लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय भारत।